लड़की के टोनिग्यू पर हो गये हैं कीड़े और देखे हमारा चिम्टी वाला तुदेखिए हमारा चिम्टी बहुत इससे तरीके से कीड़े को रिमूव करेगा और हम लोग पूरा का पूरा इसका ट्रीट्मेंट करेंगे आज इसके पूरी ही टोनिग्यू और फेस का तो देखे बहुत ही जादा कीड़े लग चुके हैं तो देखे हमारा चाकू होल वाले कीड़े को बहुत ही सिफ तरीके से रिमू किया तो देखे हमारा सिकंचा वाले चाकू एक साइट की कीड़े को काटा और देखे दूसरे साइट का भी कीड़ा कट की निकल चुका है पूरी तरह और यह काफी खतरनाक वाले कीड़े हैं चुकि यह भी रिमू हो चुके हैं असानी से यह भी खतरना चेँ और यह चोटे चोटे होल वाले कीड़े भी रिमू हो सके हैं आग यह हमारा दूसरा चाकू और यह देखिए काफी बेहत खुबसूरत तरीके से काट की निकाल दिया पूरा का पूरा और देखिए रेड़ वाला कीड़ा भी पूरी तरह काट की निकल चुका है सेब तरीके से और यह मूव वाले कीड़े भी सेब तरीके से पतल मेरे चाकू ने काट की रिमूओ किया और हमारा गोल्डन वाला चाकू गोल वाले कीड़े को एक ही बार भी निकाल दिया और देखिए ब्लैक वाला कीड़ा भी गिनरे टाइप की कीड़े को काट के रिमूओ कर चुका है और देखिए क्रोमॉल अचाकू हमारा कुछ गिनरे टाइप की कीड़े को काटा और हम लोग अब इसके टोनग्यू पे दवा लगा देते हैं वो भी क्रीम वाला और आजाएगा हमारा कॉटरमूल रूई और हम लोग पूरा फेस को और टोनग्यू को साफ करेंगे बहुत इसे खुब बसूरे तरीके हमारा टाइवर भी चलने लगा है और टाइवर चलने के बाद देखते हैं तो फानले आप देख सकते हो इसके टोनग्यू का ट्रीटमिंट हो चुका है जैसा आप लोग देख सकते हो इस आदमी के पूरे ही हेड पे और पूरे ही माउथ पे बहुत ही तग्ड़े वाले कीड़े लगे हैं तो देखिए हमारा चाहू बहुत ही सेब तरीके से ट्राइवर भी या वाले कीड़े को निकाल चुका है एक ही बार में और ये कुछ गिनवरे टाइप कीड़े को एक ही बार में फिनिस करके निकाला आगे आदे तीलवला चाहू उमारा और देखिए बहुत ही ओसम तरीके से इसको भी काटके निकाल दिया पूरा का पूरा और ये गिनवरे टाइप के माउथ को भी निकाला और ये आँख वाला कीड़ा भी बहुत ही सेप और उसम तरीके से निकाल चुका है और इसके हेड पे लगे हुए कीड़े को बहुत ही सेप तरीके से निकाला और ये बड़े बड़े कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं तो देखें बहुत सारे कीड़े को अब लोगे निकाल दिया है अब ये गिनोरे टाइप कीड़ा है और ये गिनोरे टाइप कीड़ा भी बहुत ही सेप तरीके से कट के निकल चुका है पूरा का पूरा कोड़ी की ट्राइप भूविया वादे कीड़े थे जो कि ये पी रिमूव हुए और ये बिलेज्ट जी वादे के रहे टाइप कीड़े थे आगे हैंडवाले चापू और ये चोटे-चोटे मैं गोड्स को रिमूव किया एक ही बार में आगे हमारा दवा तो देखें दवा ये बहुत ही सेफ तरीके से लब चुकी है और आगे हमारा कॉटन बुल्रूई तो टाइमर हम लोग चला देते हैं तो टाइमर चल रहा है टाइमर रिजर्ट हमारा क्या निकलता है और माउट पे लगे हैं कीडे हमारा चापू माउट वाले कीडे को निकाल दिया है और ये आई वाले कीडे थे तो देखिए हमारे चाकू बहुत ही ओसम तरीके से काटा तीन कीडे को और हैंड वाला चाकू बे देखिए आँखो वाले कीडे को निकाला और ये वाला कीडा भी गिर के समापत हो चुका है पूरा का पूरा और ये ट्राइपोपोबिया वाले कीडे थे जो कि ये भी सेप तरीके से रिमू हो चुके हैं और ये ब्लैक वाले खतरनाग कीडे जो कि खिनुए टाइप के हैं इसको भी निकाला हम लोगों ने और ये ब्लैक ट्राइपोपोबिया वाले कीडे ये भी निकल चुका है आगे हमरे इस्प्रे अब देखिए स्प्रे से हम लोग फंगल को हटाएं ये वाला फंगल भी गिर चुका है और दूसरा वाला देखिए फंगल बुरी तरह से गिर चुका है ओसम तरीके से हमारा चाकू ट्राइपोपोबिया वाले कीडे को असानी से काट के रिमूउट कर दिया है और कुछ ये भी ट्राइपोबिया वाले कीडे थे ज़का ये भी से तरीके से कट के रिमूट हो छके है तो हम लोग पूरे ही फेस का बहुत ही जवर्जास तरीके से ट्रीट्मेंट करेंगे आज और देखिए ये रेड़ वाले घिनोरे टाइब के कीड़े थे जो कि ये भी सब तरीके से कट के रिमू हो चुके है और ये कुछ ब्लैक वाले कीड़े थे जो कि ये भी सब तरीके से रिमू हो चुके है और ये वाइट वाला कीड़ा था जो कि बहुत ही बहुत ही खतरनाग था वो भी रिमू हुआ तो किच केड़े और बचे हुए थे तो इसको भी हम लोगों ने रिमू किया अब इसके माउथ को भो हम लोग दवा लगाएंगे माउथ में तो देखिए दूसरे जगर भी दवाई लग चुकी है ओसम तरीके से और आगे हमारा कॉटन बूल रोई और हम लोग टाइमर चल रहा है बहुत ही सेफ तरीके से पूरी ही फेस पे लग गये हैं कीड़े और देखिए हमारा चाकू बहुत ही सेफ तरीके से काटा माउथ को और इसके आख वाले कीड़े को भी निकाला और ये दूसरा वाला आख वाला कीड़ा कटके रिमूव हो चुका है एक ही जटके में और इसके हेर पे भी लग गये थे कीड़े उसको भी देखिए हम लोग ने सेफ तरीके से रिमूव कर दिया है पूरा का पूरा और ये फंगल वाले कीड़े थे इसके फेस पे लगे वेट काभी तगड़े तगड़े के से वो भी गिर चुके हैं और ये ब्लैक वाले कीड़े वेदे के सेफ तरीके से कटके रिमूव हो चुके हैं एक ही जटके में और हमारा पतल वाला चागू बहुती ओसम तरीकी से काटके रिमूव गिया फिस वाले कीड़े को और हमारा हैंड वाला चागू भी देखी आदे वाले फिस वाले कीड़े को निकल दिया है और ये रिड़ा वाला कीड़ा बहुती चादा टेंजरस और खतलनाक होता है इसको भी रिमूव करती है हम लोग ने और देखिए कुछ घिराड़ टाइप ही कीड़े थे जोकि ये भी सेब तरीकी से कटके रिमूव हो चुके हैं और कुछ ये ब्लैक टाइप की कीड़े थे ये भी कटके रिमूव हो सुगे हैं और ये कुछ घिराड़े टाइप की कीड़े थे ये भी सेब तरीकी से कटके रिमूव हुए और देखिए हमारा पत्रोला चाकू मैंगोर्स वाले कीड़े को रिमूव कर चुका है पूरा का पूरा और देखिए हमारा कुरोम वाला चाकू भी आया ये भी सेब तरीके से ट्रेटमेंट किया और आके हमारा दवा तो देखिए दूसरे जग़े दवाई लग चुकी है इस भी माउथ में और ये हमारा माउथ का ट्रेटमेंट होगा आज पूरा का पूरा तो हम लोग टाइमर भी चला देते हैं तो टाइमर अभी चल रहा है, टाइमर चलने के बाद देख मैंने के पूरे ही दे के टोन ग्यू पर लग गए हैं कीड़े और इसके पूरे जीप पर का हम लोग कीड़े को रिमूव करेंगे एक ही सिगेंड में तो यह ट्राइपोपोबिया वाले कीड़े हैं, जो यह भी सेप तरीके से कट की निकल चुके हैं, हैंड वाला हमारे चाकू आ गया और देखिए फंगल वाले कीड़े को बहुती सेप और रोसब तरीके से निकाल चुका है आगे हमारा वैक्यूम और ये देखिए कीड़े को पकड़ा और रिमूव कर दिया है एक ही सिकेंड में और दूसरा वाला भी पकड़ा गया और ये वाला कीड़ा भी देखें सेब तरीके से निकल चुका है हमारा वैक्यूम का काम खतम आगे हमारा चाकू और ये गिनावने टाइप की केड़े को काटेगा और तेके गिनाउने वाला टाइप का कीड़ा गिर चुका है कट के एक ही सिकेंड में और ये वाला भी देखिए सेफ तरीके से कट के निकल की गिर चुका है टेंचरस कीड़ा था और ये फेफिड़े वाला भी कीड़ा देखिए गिर चुका है हम लोग आज पूरे इसके जीप का ट्रेशन करेंगे और ये आँख वाले कीड़े भी देखिए निकल चुकी गिर चुके हैं बहुती सेफ तरीके से आगे गोल्डेन वाला चाकु हमारा और देखिए गोल्डेन वाला चाकु बहुती सेफ तरीके से निकल चुका है एक ही सिकेंड में और ये मैंगोट्स के घवत थे जोकी ये भी सेफ तरीके से कटके निकले और ये मैंगोट्स वाले गिनोरी टाइप की कीड़े थे जोके ये भी कटके निकले और इसके दूसरे साइड भी लग गये थे तो इसको भी हम लोग ने सेफ तरीके से काटके निकाला और ये सिंग वाला कीड़ा भी गिर चुका है सेब तरीके से और ये दूसरा वाला भी सिंग वाला कीड़ा ये भी गिर चुका है आसानी से और ये हमारा सिल्वर वाला चाकू बहुती सेब तरीके से रिमो किया कुछ कीड़े को और देखिए काड़ेदार वाली कीड़े भी इसके जीब से निकल चुके हैं अब हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जगे भी हमारा दवाई लग चुका है अब हमारा आगे है कॉटन बोल्ट रूई और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे तो देखिए हमारा टाइमर भी चल रहा है तो फाइनली आप लोग यह गाईस टॉन क्यूपे लगए है कीड़े और देखिए हमारा चाकू बहुत इससे तरीके से गिरोने टाइमरे कीड़े को काट रहा है और देखिए चीप पे लगे हुए गिन्यों ने टाइप कीड़ी के इट सुके हैं और ये बड़े वाले कीड़ी को एक ही बार में काटके निकाल दिया और ये ट्राइपोपोबिया वाले कीड़ी थे चुकि ये भी सेफ तरीके से निकल चुके हैं और ये होल वाले ट्राइपोबिया ये भी कटके निकले बहुत ही सेफ तरीके से और ये चोटे-चोटे ट्राइपोपोबिया है जर्क कि ये भी सेफ तरीके से रिमोव हुए और ये एट फोटे पूले ट्राइपकी ट्राइपोबिया वाले कीड़ी थे चुकिए भी सेफ तरीके से क brakes किये तो देखिए ये वाल राकफोबिया ये भी निकल चुके हैं और ये कुछ हॉल वाले के रहे थे चुक ये भी से तरीके से रिमूव हुए और ये जीडी वाले कीड़े भी देखिए से तरीके से कट कर रिमूव हुए और ये बड़े वाले के रहे ट्राफोबिया थे चुक ये भी से तरीके से कट चुके हैं और ये च्छोटे-च्छोटे मैंगोर्स वाले कीड़े हैं जो के भी रिमूव हुए और ये च्छोटे वाले कीड़े थे तो हम लोग पूरा डीप क्लीन करेंगे इसके पूरे ही जीब को और देखिए हमारा पतलोरा चागो बहुत ही से तरीके से सभी कीड़े को निकाला हम लोग अभी दवा लगा देंगे इसके जीब पे तो देखिए तवाई बहुत ही से तरीके से लग चुकी है और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे तो देखिए टाइमर चलने लगा है आख पे लगे हैं कीड़े हमारा चाकू आख वे लगे हुए कीड़े को बहुत ही से तरीके से रिमूव करेगा और देखिए हम लोग ट्राइफ ओपोविया वाले कीड़े को भी से तरीके से काटके निकाल चुके और यह टीट वाले कीड़े थे चोकि यह भी से तरीके से कटके रिमूव हो चुके हैं और यह रेड़ वाले बड़े वाले कीड़े थे जो कि हमारो क्रोम और अचा कू काटके निकाल दिया और यह चोटे-चोटे होल वाले ट्राइफ ओफ ओविया थे जो कि यह भी रिमूव हो सके हैं और तरीके से और यह देखिए गिनोरे टाइब के ट्राइफ ओव ओविया है जो कि यह भी रिमूव हो सकें और देखिए हमारा ग्रीन वाला चा को बहुती से तरीके से कुछ केड़े को रिमूव किया और यह भी ट्राइफ ओविया वाले किनोरे टाइब के कीड़े थे जो कि यह भी रिमूव हो चुके हैं और यह किया चुके वाले मैंगोर्स कीड़े थे जो कि यह भी तरीके से कट चुके हैं और देखिए कुछ यह ट्राइफोफोबिया होल वाले थे तो यह भी रिमूव हुए और देखिए चीडियों का घवत पूरे आँख पे लगा हुआ तो इसको रिमूव की हम लोग अब दवा लगा देते हैं इसके पूरे ही आँख पे तो देखिए दवाई लग चुकी है अब आज आएगा हमारा कॉटन वूर्ट रूई और हम लोग अब टाइमर चला देते हैं टाइमर चलाने की बात देखते हैं फाइनल रिजल्ट हमारा क्या निकलता है